तो जब भी आपकोई field को अपने value section में रखते हैं तो वहाँ पे sum या count आता है तो sum कब आएगा जब जिस data को आपने select किया उसमें सिर्फ number हो कोई blank बगरा न हो अब कोई blank बगरा हो तो यहाँ पे आपको क्या आएगा count में आएगा तो count को हम value field setting में जाके हम इसको sum कर लेंगे तेकि problem है कि मेरे data में बहुत सारे decimals हैं तो ऐसा आपको यहाँ से decimal places आएगा और आपको यहाँ से decimal पीज़ादा करना पड़ेगा लेकिन यह not connected to your pivot table करके date में जो refresh करते हैं तो यह भी अपने आपको change कर लेता है तो अच्छा है कि जम value field setting करें तो यहीं पर हमारा number format दिखेगा और यहीं पर हम अपना number format का अपनी decimal को zero कर देए जो भी decimal पर चाहिए और decimal places हम यहाँ पर कर देते हैं उसके बाद हम just यहाँ पर ok करेंगे और यहाँ ok करेंगे तो data आजाएगा अब झाल